Dixit jewellers, Jeevandeep Niwas, bypass road, BCS, Shimla.
Dharamshala में पत्रकार वार्ता के दौरान भाजपा प्रदेश प्रवक्ता संजय शर्मा ने आरोप लगाया कि Kangra जिला के संस्थाओं को मजबूत बनाने के बजाय सरकार इन्हें कमजोर कर रही है। एक बार फिर प्रदेश की कांग्रेस सरकार की तरफ से Kangra जिला के लोगों के हितों पर कुठाराघात है और ये सरकार की मानसिकता को दर्शाता है कि सरकार राजनीतिक और प्रशासनिक तौर पर Kangra जिला को कमजोर करना चाहती है। उन्होंने कहा कि Kangra जिला की जनता के समर्थन से बनी सुखविंदर सिंह सुक्खू सरकार Kangra जिला की जनता के साथ आए दिन सौतेला व्यवहार कर रही है।
Kangra जिला के साथ सरकार जो पिछले अपने गठन के साथ से सुतैला व्यवहार कर रही है, वो एक बार फिर देखने में सामने आया है। अभी कुछ दिन पहले सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी किया कि पीडब्ल्यूडी विभाग के जोनल कार्यालय में तैनात आर्किटेक्चरल विंग के, जो कि यहाँ पहले ही बहुत नाममात्र स्टाफ था, यहाँ पे केवल आठ का स्टाफ था, आठ लोग यहाँ पे थे, उनमें से भी तीन लोग यहाँ से स्थानांतरित करके पदों सहित उनको शिमला भेज दिया गया। इतना बड़ा जिला जो कि लगभग तीन जिलों को यहाँ पे कवर करता है, उस जिले का स्टाफ उठा करके शिमला भेज देना, यही नहीं Kangra के साथ ही मंडी के अंदर 18 का स्टाफ है, वहाँ के जोनल ऑफिस में पीडब्ल्यूडी के, उनमें से भी आठ लोग उठा करके शिमला भेज दिए। और शिमला के कार्यालय में पहले से ही इक्यावन लोग वहाँ पे तैनात हैं, उनको बढ़ा करके वहाँ पे बासठ कर दिया गया। Kangra के साथ हर तरह का भेदभाव जो है वो प्रदेश सरकार कर रही है। हमें और Kangra की जनता को समझ नहीं आता है कि मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू आखिरकार Kangra की जनता को किस बात की सजा दे रहे हैं। जिस Kangra की जनता ने वर्तमान सरकार को सत्ता में बिठाया, सत्ता का रास्ता दिखाया, आखिर Kangra के लोगों की ऐसी क्या गलती हो गई जो सरकार उनके साथ बदले पे बदला ले रही है। कभी राजनीतिक तौर पे प्रताड़ित करते हैं, प्रशासनिक तौर पे प्रताड़ित कर रहे हैं। Kangra के लिए कोई ऐसा, ये जो बजट आया है, वर्तमान बजट आया है, उसके भीतर भी कोई ऐसा प्रोजेक्ट नहीं है जिससे लगे कि Kangra की आर्थिक दशा को बल मिल सकता है, आर्थिक दशा सुधर सकती है। तो कुल मिलाकर के ऐसा लगता है कि ये सरकार पूरी तरह से Kangra विरोधी है। तीस करोड़ रुपया Dharamshala के जदरांगल में बनने वाले केंद्रीय विश्वविद्यालय के उत्तरी कैंपस के लिए, उत्तरी परिसर जो बनना है उसके लिए यहाँ की जनता मांग रही है। सरकार लगातार नज़रअंदाज कर रही है। मुख्यमंत्री से जब भी कोई प्रतिनिधिमंडल मिलता है, मुख्यमंत्री बहाने बनाते हैं। कभी कहते हैं कि उसकी मिट्टी का टेस्ट करना है, मिट्टी टेस्ट होगी, उसकी रिपोर्ट आने के बाद सोचेंगे। कभी कहते हैं कि ये तो भूकंप संभावित क्षेत्र है, इसलिए यहाँ पे निर्माण जो है कैसे होगा, इसके ऊपर विचार कर रहे हैं। अब पिछले दिनों पत्रकारों ने एक प्रश्न पूछा केंद्रीय विश्वविद्यालय के उत्तरी परिसर को लेकर के, तो मुख्यमंत्री जी का जवाब था कि हम असेस करवा रहे हैं कि ये 30 करोड़ रुपया कैसे बना। तो मुझे लगता है कि कुल मिलाकर के मुख्यमंत्री किसी भी तरह का Kangra में विकास हो ऐसा नहीं चाहते हैं। राजनीतिक तौर पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही, चाहे पूर्व में कांग्रेस की वीरभद्र सिंह की सरकार रही, Kangra के महत्व को सबने समझा। यहाँ से चार चार पाँच पाँच मंत्री और कितने ही चेयरमैन, वाइस चेयरमैन रहे, लेकिन इन्होंने पहले एक मंत्री बनाते हैं, बाद में एक वर्ष बीत जाने के बाद एक दूसरा मंत्री बना देते हैं। कुल मिलाकर के कहने का अर्थ यही है कि ये सरकार Kangra विरोधी है, ये सरकार इस क्षेत्र का विकास नहीं चाहती, इस क्षेत्र के युवाओं को रोजगार नहीं देना चाहती और सरकार कहीं ना कहीं सभी वर्गों को यहाँ पे प्रताड़ित करना चाहती है।
सिटी चैनल के लिए Dharamshala से Nripjeet Nippy की रिपोर्ट।